हेलो गाइस, आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं photocopier मूवी को, जो कि हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुई है। So let's get started. Movie start होती है MATA HARI THEATER GROUP के PERFORMANCE के साथ और उस एक्ट का नाम होता है मेडूसा एट पर्सियस। अगले ही सीन में हम सारे थिएटर ग्रुप मेंबर्स को सेलिब्रेट करते हुए देखते हैं क्योंकि उनका PERFORMANCE काफ़ी अच्छा हुआ था। उसी की वजह से तारिक, जो कि MATA HARI THEATER GROUP का प्रोडक्शन मैनेजर होता है, वो अनाउंसमेंट करता है रामा के घर होने वाले CELEBRATION PARTY की और वो सारे थिएटर ग्रुप मेंबर्स को इनवाइट भी करता है। अगले सीन में हम देखते हैं इस मूवी की मेन कैरेक्टर यानी SURYANI को, जिसे सब सूर के नाम से भी बुलाते हैं, और वो यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट होती है। वो MATA HARI THEATER GROUP के लिए वेबसाइट डिज़ाइन करने का काम कर रही होती है। उसके बाद हम देखते हैं SURYANI की मदर को, जो कि अपना फैमिली फूड शॉप चला रही होती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि SURYANI के फादर, जो कि इसी फैमिली फूड शॉप को चलाने में SURYANI की मॉम की मदद कर रहे होते हैं। SURYANI के घर आने के बाद उसे पता चलता है कि MATA HARI THEATER GROUP ने मेडूसा एट पर्सियस के एक्ट के वजह से अवार्ड हासिल कर लिया है। ये सुनकर वह बहुत खुश होती है और वो उसके बाद अपने फूड शॉप के काम में अपनी मॉम की मदद करती है। इस सीन में हम देखते हैं कि अगले ही दिन सारे यूनिवर्सिटी के students MATA HARI THEATER GROUP members को उनके अवार्ड विनिंग PERFORMANCE के लिए कंग्रेचुलेट और चीयर अप कर रहे होते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि उस सेलिब्रेशन को दूर से देख रहे हैं आमीन को, जो कि इस यूनिवर्सिटी में photocopier का काम कर रहा होता है और वो बचपन से ही SURYANI का खास दोस्त होता है। उसके बाद हम देखते हैं कि थिएटर बोर्ड के फैकल्टी सारे ग्रुप मेंबर्स को कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे होते हैं और उसके बाद उनका ग्रुप अगले महीने होने वाली एशियन स्टूडेंट थिएटर फेस्टिवल, जो कि जापान के क्योटो सिटी में होने वाली थी, उनमें पार्टिसिपेट होने की अनाउंसमेंट भी वो करते हैं और इस अनाउंसमेंट को सुन के सारे ग्रुप मेंबर्स बहुत खुश होते हैं। उसके अगले सीन में हम देखते हैं रामा को, जो कि पोएट और प्ले राइटर होता है MATA HARI THEATER GROUP के लिए, और वो SURYANI को उसके घर होने वाली CELEBRATION PARTY में भी इनवाइट करता है और उसे अपने डैड की वेबसाइट डिज़ाइन करने के प्रोजेक्ट की ऑफर भी देता है। अब हम देखते हैं फारा को, जो कि एक्स ग्रुप मेंबर होती है MATA HARI THEATER GROUP की। फारा ने उस ग्रुप को किसी पास्ट इंसिडेंट की वजह से छोड़ दिया होता है और फारा SURYANI को रामा के घर होने वाली CELEBRATION PARTY में जाने के बजाय उसके अगले दिन होने वाली SCHOLARSHIP REPORT INTERVIEW के ऊपर फोकस करने की एडवाइस देती है। इस सीन में हम देखते हैं कि सारे MATA HARI GROUP members Rama के घर PARTY में आ गए होते हैं और हम देखते हैं कि MATA HARI GROUP की एक्ट डायरेक्टर अंगून, जो कि अनाउंस करती है कि MATA HARI GROUP की क्योटो की फ्लाइट की टिकट्स को रामा के पेरेंट्स स्पॉन्सर करने का सोच रहे हैं और ये सुनकर सारे ग्रुप मेंबर्स उनका शुक्रिया अदा करते हैं। और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि रामा के फादर रिच स्कल्प्टर होते हैं और हाई सोसाइटी से भी बिलोंग करते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि वेबसाइट प्रोजेक्ट के बारे में रामा के डैड SURYANI से बात कर रहे होते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं कि सारे ग्रुप मेंबर्स एक गेम खेलने का सोचते हैं। उस गेम में जिस भी ग्रुप मेंबर की तरफ मेडूसा अपना फेस करेगी उसे अल्कोहल कंज्यूम करना पड़ेगा। और यहाँ पे हम देखते हैं कि उसी गेम की वजह से आमीन और SURYANI को अल्कोहल कंज्यूम करना पड़ता है। उसके बाद हम देखते हैं कि लगभग आठ बजे आमीन SURYANI को पार्टी से घर चलने के लिए पूछता है, लेकिन SURYANI अल्कोहल की वजह से नशे में होती है और उसी की वजह से वो उसके साथ घर आने के लिए मना कर देती है। इस सीन में हम देखते हैं कि अगली सुबह SURYANI अपने बेड पे सो के उठती है और वो ऑलरेडी SCHOLARSHIP REPORT INTERVIEW के लिए लेट हो चुकी होती है। उसके बाद हम देखते हैं कि SCHOLARSHIP REPORT INTERVIEW के लिए जल्दी जल्दी में SURYANI उसी पार्टी के अटायर के साथ INTERVIEW में पहुंचती है। SCHOLARSHIP INTERVIEW के सारे फैकल्टीज उसे कल रात हुए पार्टी के पिक्चर्स के बारे में पूछते हैं। ये देखकर SURYANI बहुत शौक हो जाती है और डर भी जाती है और फैकल्टीज को बताती है कि ये सारे पिक्चर्स उसने खुद से अपलोड नहीं किए हैं। ये सुनने के बाद भी कोई भी फैकल्टीज उस पर विश्वास करने से मना कर देता है और स्कॉलरशिप बोर्ड के सारे फैकल्टीज उसे ये भी बताते हैं कि जिस भी स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है उनके सोशल मीडिया पर यूनिवर्सिटी नज़र रखती है और एकेडमिक परफॉर्मेंस के साथ मॉरल कंडक्ट और सोशल बिहेवियर का भी क्राइटेरिया स्कॉलरशिप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि उस पिक्चर्स के वजह से उसने मॉरल कंडक्ट और सोशल बिहेवियर का जो इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया होता है वो फुलफिल ना करने के बारे में फैकल्टीज उसे बता रही होती है। हम देखते हैं कि इन सारे पिक्चर्स को SURYANI अपने सोशल मीडिया अकाउंट से डिलीट कर रही होती है और वो आमीन के पास जाके पार्टी के बारे में पूछती है और ये भी पूछती है कि उसको उसी ने घर छोड़ा था कि नहीं। यहाँ पे आमीन बताता है कि वो पार्टी से आठ बजे ही घर चला गया होता है और वो उसको अपने साथ घर चलने के लिए भी बोलता है, लेकिन वो अल्कोहल की वजह से नशे में होती है और उसी की वजह से वो उसके साथ घर चलने के लिए मना कर देती है। उसके बाद SURYANI घर पहुंचती है और उसकी मॉम उसके इनअप्रोप्रिएट कंडक्ट और सोशल बिहेवियर की वजह से टर्मिनेट हुई स्कॉलरशिप की भी खबर देती है। उसके बाद हम SURYANI के डैड को उसका सारा सामान बाहर लेके आते हुए देखते हैं और वो SURYANI के ऊपर चिल्लाते भी हैं क्योंकि पार्टी की रात कोई अनजान SURYANI को उठाकर उनके नेबर्स को उसके घर के बारे में पूछ रहा था, वो भी रात के तीन बजे। उसी की वजह से सारे नेबर्स SURYANI के पेरेंट्स को उल्टे सीधे क्वेश्चंस पूछ रहे थे और उसके फादर उसके अल्कोहल पीने की वजह से भी बहुत गुस्सा थे और इसी की वजह से वो उससे सारे फैमिली रिलेशन तोड़ने का फैसला करते हैं और उसे घर से बाहर जाने के लिए भी बोलते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि SURYANI किसी पब्लिक टॉयलेट में जाकर अपने कपड़े बदल रही होती है। तब वो नोटिस करती है कि जो ब्लैक टॉप का जो लेबल है वो फ्रंट साइड में है। ये देखकर वो बहुत हैरान हो जाती है क्योंकि जब वो पार्टी के लिए वो ब्लैक टॉप पहन रही थी तब उसका लेबल वो बैक साइड में था। ये जानकर उसका शक और बढ़ जाता है कि उस पार्टी की रात उसके साथ कुछ ना कुछ बुरा हुआ है। उसके बाद SURYANI Rama और अंगुन को उस पार्टी की रात के बारे में पूछती है तो अंगुन उसे बताती है कि वो उस रात अल्कोहल की वजह से अपना होश खो बैठी थी और पार्टी खत्म होने के बाद उसके लिए NetCar कैब भी बुक की थी। उसके बाद अंगून NetCar की बुकिंग हिस्ट्री भी SURYANI के फ़ोन पर भेजती है। उसके बाद SURYANI आमीन को अपलोडेड पिक्चर्स के बारे में एक बात बताती है कि वो सारे सेल्फीज रियर कैमरे से ली हुई थी, पर वो तो अपनी सारे सेल्फीज फ्रंट कैमरे से ही क्लिक करती है।
इस बात की वजह से उसका शक और भी बढ़ जाता है। हम इस सीन में देखते हैं कि SURYANI उस पार्टी की रात की इमेजेस और उन इमेजेस के टाइमिंग्स के ऊपर नोट्स बना रही होती है। SURYANI कुछ पिक्चर्स को चेक कर रही होती है और उसे पता चलता है कि जितने नए लोग इस MATA HARI ग्रुप में ऐड होते हैं उनके साथ पार्टीज में कुछ ना कुछ प्रैंक्स और वियर्ड चीज़ें हुई थी। तभी SURYANI एक इमेज के कॉन्ट्रास्ट और ब्राइटनेस को एडजस्ट करके उस पिक्चर में खुद को सोते हुए देखती है और उस पिक्चर के टाइमिंग भी नोट डाउन करती है। तब उसे पता चलता है कि ये इमेज रात के बारह बजकर पंद्रह मिनट में खींची गई है। इस इमेज की वजह से SURYANI को एक बात तो पता चल जाती है कि वो पार्टी की रात बारह बजकर पंद्रह मिनट तक वहाँ पे थी। इस सीन में हम देखते हैं कि SURYANI फोटोकॉपी सेंटर में जो लगा हुआ वाईफाई था उसे बंद कर देती है और वो अपना लैपटॉप किसी एक कंप्यूटर को इथरनेट केबल की मदद से कनेक्ट कर देती है। इस सीन में हम देखते हैं कि MATA HARI ग्रुप की एक मेंबर अपना फ़ोन उस कंप्यूटर से कनेक्ट करती है और उसी की वजह से उसके फ़ोन में जितने भी सारे इमेजेस हैं वो SURYANI अपने लैपटॉप में कॉपी करती है और वो सारे pictures one by one check करती है। इस सीन में हम देखते हैं कि SURYANI मैप्स का यूज़ करके ये पता लगा रही थी कि रामा के घर से उसके घर तक कैब से कितना टाइम लग सकता है और मैप्स की वजह से उसे ये पता चलता है कि रामा के घर से उसके घर तक कैब के लिए 15 मिनट्स का टाइम लगता है और ये जानकर उसका शक और भी बढ़ जाता है। इस सीन में हम देखते हैं कि SURYANI और अंगूर NetCar के ऑफिस में जाकर इंक्वायरी करती हैं और वो उस ड्राइवर से बात करने की रिक्वेस्ट भी करती है। उसके अगले ही सीन में हम देखते हैं कि NetCar का ड्राइवर जिसने उस रात उसे ड्रॉप किया था वो वहाँ पे आता है। तब वो अपने मोबाइल पे क्लिक करी गई पिक्चर की मदद से उन्हें यह समझा रहा था कि उस रात गाड़ी पंक्चर होने की वजह से रामा के घर से उसके घर तक इतना समय लगा। तब SURYANI उस ड्राइवर से उस गाड़ी को देखने की रिक्वेस्ट करती है और वहाँ जाकर गाड़ी की और गाड़ी के टायर्स की पिक्चर्स क्लिक करती है। पर SURYANI को उस गाड़ी में ऐसा कुछ भी नहीं मिलता जिससे और उसका शक बढ़े और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। इस सीन में हम देखते हैं कि SURYANI अपने लैपटॉप पे उस पार्टी की रात की कुछ वीडियोस चेक कर रही होती है और उसे उन वीडियोस की वजह से एक चीज़ पता चलती है कि उसे जो ड्रिंक दी गई थी उसका कलर बाकी ड्रिंक्स के मुकाबले काफ़ी अलग था। इसके बाद उसका शक और भी बढ़ जाता है कि उसके ड्रिंक्स में पक्का कुछ ना कुछ मिलाया था। उसके बाद हम देखते हैं कि कुछ दूसरे वीडियोस में SURYANI तारिक को एक रूम से सारे ड्रिंक्स को बाहर लेके आते हुए देखती है और उसे ये लगता है कि उसी रूम में पक्का उसने कुछ ना कुछ उसके ड्रिंक्स में मिलाया होगा। इसके बाद SURYANI आमीन को थीसिस पेनड्राइव में बेचने के लिए देती है और अगले सीन में हम देखते हैं कि वो थीसिस किसी लड़के को बेच भी देते हैं। इस सीन में हम फारा को अपना फ़ोन कंप्यूटर को कनेक्ट करके कुछ काम करते हुए देखते हैं और इसी दौरान SURYANI फारा के फ़ोन से सारे पिक्चर्स अपने लैपटॉप पे कॉपी करती हैं और उसके बाद वो फारा के सारे पिक्चर्स को चेक करना शुरू कर देती है। उसके बाद फारा को हम फोटोकॉपी सेंटर का जो वाईफाई होता है उसे शुरू करते हुए देखते हैं। SURYANI अपने स्कॉलरशिप इंटरव्यू फैकल्टी को जाकर मिलती है और उसके बाद हम देखते हैं कि सारे उस पार्टी की रात की वीडियोस और इमेजेस की मदद से SURYANI ये प्रूफ करने की कोशिश करती है कि MATA HARI ग्रुप के जितने भी नए मेंबर्स थे उनके साथ कुछ ना कुछ वियर्ड चीज़ें और कुछ ना कुछ वियर्ड प्रैंक्स हुए थे और वैसा उसके साथ भी हुआ था और वो तारिक पर उसके ड्रिंक्स में कुछ मिलाने का आरोप भी उस पर लगाती है, लेकिन ये सुनकर भी फैकल्टी सर उसकी बात मानने से इनकार कर देते हैं। उसके बाद हम ये देखते हैं कि जितने भी वीडियोस और इमेजेस बाकी इनिशिएशन के थे वो सारी फारा के पास उसके फ़ोन में ही थे और उसी की वजह से तारिक फारा के ऊपर सारे इमेजेस शेयर करने के लिए गुस्सा होता है। तो फारा तारिक को ये भी बताती है कि वो इमेजेस और वीडियोस उसने किसी के साथ भी शेयर नहीं किए थे। उसके बाद हम ये देखते हैं कि SURYANI तारिक के ड्रग्स के पिक्चर्स अंगून और बाकी ग्रुप मेंबर्स को दिखाती है और अंगून और SURYANI रामा के घर CCTV FOOTAGE को चेक करने का डिसाइड करते हैं। MATA HARI ग्रुप के मेंबर्स रामा के घर CCTV FOOTAGE चेक कर रहे होते हैं। रामा उस रूम की वीडियो फुटेज चलाता है जिसमें तारिक सारे लोगों के लिए ड्रिंक्स बना रहा होता है और उस फुटेज में हम तारिक को रोते हुए और कुछ गोलियां खाते हुए देखते हैं। तभी तारिक वो सारी गोलियां सबके सामने निकालता है और बताता है कि ये गोलियां उसे अपने थेरेपिस्ट ने उसको दी थी। और यहाँ पे MATA HARI ग्रुप के मेंबर्स तारिक पर शक करते हैं और इसी शक की वजह से तारिक बाकी सारे ग्रुप मेंबर्स पर नाराज़ हो जाता है। उसके बाद उस CCTV FOOTAGE में हम ये भी देखते हैं कि SURYANI ने ही वो सारे सेल्फीज अपने फ़ोन के रियर कैमरे से ली थी। और आगे हम अंगून को SURYANI के बैग से एड्रेस के लिए आईडी निकालते हुए देखते हैं और उसी एड्रेस की मदद से वो SURYANI के लिए NetCar भी बुक करती है। और बाकी सारे मेंबर्स एक एक करके पार्टी से घर जा रहे होते हैं। तभी SURYANI को अंगून और कुछ ग्रुप मेंबर्स गाड़ी में बैठने के लिए हेल्प करते हुए हमें देखते हैं। CCTV FOOTAGE के बाद रामा के पेरेंट्स SURYANI की सारी सेमेस्टर फीस भरने का ऑफर उसको देते हैं और उसके वेबसाइट डिज़ाइन प्रोजेक्ट करने के लिए उसको पे करने का भी डिसाइड करते हैं। इस सीन में हम देखते हैं कि SURYANI को ये जानना था कि कितने अल्कोहल कंज्यूम करने के बाद वो अपना काबू खोने लगती है और इसके लिए ही वो आमिन को ड्रिंक्स लाने के लिए बोलती है। उसके बाद हम SURYANI और आमिन को अल्कोहल कंज्यूम करते हुए देखते हैं। उसके बाद हम ये देखते हैं कि इतने अल्कोहल कंज्यूम करने के बाद भी SURYANI अपने काबू में थी। हम इस सीन में देखते हैं कि अगले दिन SURYANI उस जगह पे जाती हैं जहां उस पार्टी की रात घर आते समय उसके कैब के टायर्स पंक्चर हुए होते हैं। उसके बाद हम SURYANI और आमिन को उस जगह के पास होने वाले कैंडल गार्डन में जाते हुए देखते हैं और वहाँ पे SURYANI को उस स्टैचू को देख के ऐसा लगता है कि ये स्टैचू उसने पहले भी कभी देखा है। उसके बाद हम ये देखते हैं कि SURYANI रामा के इनबॉक्स में जाकर स्टैचूज के पिक्चर्स को अपने फ़ोन में ली हुई स्टैचू की इमेजेस जो कि उन्होंने कैंडल पार्क में ली थी उनसे कंपेयर करती है और उसके बाद उसे ये पता चलता है कि दोनों इमेजेस में सेम स्टैचू है। उसके बाद उसे याद आता है कि रामा उस पार्टी के ख़त्म हो जाने के बाद इंस्टॉलेशन के लिए मिल्की वे गैलेक्सी की इमेजेस के लिए अपनी गाड़ी लेकर कहीं जाने वाला था। उसी दिन वो इमेजेस रामा को किसी ने उसके इनबॉक्स में सेंड की थी। उसके वजह से SURYANI का शक रामा की तरफ बढ़ता जा रहा था।
इस सीन में हम देखते हैं कि SURYANI एक MATA HARI ग्रुप मेंबर के पास जाकर सारी रामा के पिक्चर्स कलेक्शन उसे सेंड करने के लिए बोलती है। SURYANI को रामा के सारे पिक्चर कलेक्शंस उसको मिल जाते हैं। उसके बाद वह सारे पिक्चर कलेक्शंस को चेक करने लगती है। तभी वो सारे इमेजेस को इन्वर्ट करने का सोचती है और उसके बाद उसे ये पता चलता है कि ये सारे कोई आर्टिस्टिक इमेजेस नहीं, ये तो सारे ह्यूमन बॉडी पार्ट्स की इमेजेस है। और उसके बाद ऐसे करते करते वो सारे इमेजेस को इन्वर्ट करना स्टार्ट करती है। उसके बाद वो मिल्की वे गैलेक्सी पिक्चर्स को चेक करना स्टार्ट करती है और वो सारे इमेजेस को इन्वर्ट करना स्टार्ट करती है और वो उनमें से कुछ इमेजेस की फोटोकॉपी निकालती है और उसे शक होने लगता है कि इन इमेजेस में जो तीन डॉट्स है वो मिल्की वे गैलेक्सी के नहीं बल्कि उसके बैक में होने वाले बर्थ मार्क के हैं। उसके बाद वो अपनी बैग की फोटोकॉपी निकालने के लिए वो photocopier मशीन के ऊपर लेट जाती है। इस सीन में हम ये देखते हैं कि उसे अपने बैग के फोटोकॉपी और रामा के मिल्की वे गैलेक्सी वाले इमेजेस को कंपेयर करने के बाद उसे ये पता चलता है कि वो इमेजेस मिल्की वे गैलेक्सी के नहीं, वो उसके बैग के बर्थ मार्क की है। उसके बाद रामा अपने वीज़ा के कुछ काम के लिए photocopier सेंटर में आकर कंप्यूटर में अपने ईमेल अकाउंट पे लॉगिन करता है। तभी SURYANI भी अपने लैपटॉप से रामा के अकाउंट में लॉगिन करने की कोशिश करती है, लेकिन टू स्टेप वेरिफिकेशन की वजह से वो इसमें नाकाम हो जाती है और उस दूसरी बार आए वेरिफिकेशन ईमेल से रामा को शक हो जाता है कि कोई उसका अकाउंट हैक करने की कोशिश कर रहा है। तभी रामा उस ईमेल का स्क्रीनशॉट निकालता है। रामा अपने अकाउंट से लॉग आउट करने ही वाला होता है, तभी SURYANI वहाँ के मेन इलेक्ट्रिसिटी का स्विच ऑफ कर देती है और उसी की वजह से रामा लॉग आउट नहीं कर पाता। तभी SURYANI रामा और आमीन की कुछ बातें सुनती है कि रामा आमीन को अपने ड्रॉवर में रखे हुए हार्ड डिस्क को अपने आर्ट इंस्पिरेशन के लिए देने की रिक्वेस्ट करता है। उसके बाद आमीन ऊपर आता है और SURYANI उसे थीसिस की सेलिंग की इमेजेस के साथ ब्लैकमेल करती है और उसे वो ड्रॉवर में पड़ी हार्ड डिस्क उसे देने के लिए बोलती है। तभी आमीन उस ड्रॉवर में पड़ी हार्ड डिस्क को SURYANI के पास दे देता है। उसके अगले ही सीन में हम देखते हैं कि SURYANI अपने लैपटॉप को ऑन करके उस हार्ड डिस्क को अपने लैपटॉप से कनेक्ट करती है और उसे बाकी सारे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के इमेज फोल्डर के साथ उसे अपने नाम का इमेज फोल्डर भी उस हार्ड डिस्क में दिखता है। तब उसे पता चलता है कि उसमें उसके भी पिक्चर्स हैं जो कि रामा ने अपने आर्ट इंस्पिरेशन के लिए यूज़ किए थे। तभी SURYANI आमीन पर गुस्सा होती है और ये सब करने की वजह पूछती है। तब आमीन बताता है कि इस साल उसके सिस्टर को डेंगू फीवर हुआ था और वो हॉस्पिटल में एडमिट हुई थी। उसी की वजह से उसने सारे स्टूडेंट्स के पर्सनल इमेजेस को रामा को पैसे के बदले देने का डिसाइड किया और अपने सिस्टर का इलाज करवाया। अगले सीन में हम देखते हैं कि SURYANI फोटोकॉपी सेंटर से निकलकर एक लोकल साइबर कैफे में जाती है। वहाँ पे SURYANI रामा के अकाउंट में लॉगिन करती है और उसका लोकेशन उस पार्टी की रात चेक करती है और उसे पता चलता है कि वो उस रात कैंडल पार्क के पास ही था जिस जगह पे उसकी गाड़ी पंक्चर हुई थी। ये सब पता लगने के बाद SURYANI को बहुत बुरा लगता है और उसके बाद SURYANI वो सारे इमेजेस और प्रूफ की फाइल्स बनाती हैं जो कि प्रूफ करते हैं कि इसके पीछे रामा का ही हाथ था। वो लेकर वो फारा के पास जाती है और उसे अपने इमेजेस के बारे में पूछती है।
पर ये सब देखकर फारा उस पर गुस्सा होती है और वहाँ से चली जाती है। उसके अगले सीन में हम देखते हैं कि वो सारी फाइल्स यूनिवर्सिटी की फैकल्टी को सबमिट करती है और उस फैकल्टी को ऑनलाइन फाइल्स भी सेंड करती है। तभी हम देखते हैं कि वो फाइल्स कॉलेज के सारे स्टूडेंट्स में वायरल हो जाती है। हम देखते हैं कि SURYANI अब सारे डॉक्यूमेंट्स जिसमें प्रूफ होते हैं उसके बारे में बात करने के लिए यूनिवर्सिटी की ETHICS BOARD के पास जाती है। तब फैकल्टीज उसे बताते हैं कि ये फाइल्स पूरी यूनिवर्सिटी में सोशल मीडिया की साइट्स पर वायरल हो चुकी है और इसके वजह से रामा के फादर ने उस पर डिफेमेशन का केस किया है और वो अपने लॉयर के साथ यहाँ पे आ रहे हैं। और इस सीन में हम देखते हैं कि रामा उसके लॉयर के साथ ETHICS BOARD के पास आ चुका होता है और तब रामा उस लॉगिन रिक्वेस्ट की स्क्रीनशॉट उसे दिखाता है और उस पर उसका अकाउंट हैक करने का आरोप भी उस पर लगाता है। ये सब सुन के SURYANI अपने पेरेंट्स को बर्थमार्क इमेजेस दिखाकर प्रूफ करने का ट्राई करती है, लेकिन उसके पेरेंट्स उसके किसी भी बात पे यकीन नहीं करते। उसके बाद रामा SURYANI के पेरेंट्स को बोलता है कि वो ये डिफेमेशन का केस वापस भी लेंगे और SURYANI की सारी सेमेस्टर की फीस भी पे करेंगे, लेकिन एक ही कंडीशन पे, उसके लिए SURYANI को एक वीडियो बनाकर रामा और उसके पेरेंट्स से माफ़ी मांगनी होगी। इस सीन में हम SURYANI के फादर को MATA HARI ग्रुप मेंबर्स के सामने उसकी अपोलॉजी वीडियो शूट करते हुए देखते हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि SURYANI उस वीडियो में रामा से और रामा के पेरेंट्स से माफ़ी भी मांगती है। ये अपोलॉजी वीडियो यूनिवर्सिटी में बाकी स्टूडेंट्स के साथ फरा भी देख रही होती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि SURYANI की मॉम SURYANI की इस लड़ाई में साथ देने का फैसला करती है और उसे चेकअप करने के लिए एक क्लिनिक लेके जाती है। वहाँ पे जाने के बाद उन्हें यह पता चलता है कि SURYANI की पार्टी को ऑलरेडी तीन दिन से ज़्यादा हो चुकी है और उसी की वजह से SURYANI की यूरिन सैंपल में ड्रग्स है कि नहीं ये उसका पता नहीं लगा सकते। और तभी SURYANI को फारा का फ़ोन आता है और अगले सीन में हम देखते हैं कि फारा और तारिक वहाँ उस क्लिनिक पे आते हैं और उसके बाद तारिक और फारा अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं और उसके बाद तारिक अपने हाथ के कट भी दिखाता है जो कि एग्जैक्टली रामा ने आर्ट इंस्टॉलेशन के लिए यूज़ किया होता है। तब फारा भी अपने MATA HARI ग्रुप का एक्सपीरियंस सबके साथ शेयर करती है और वो बताती है कि वो अल्कोहल कंज्यूम करने की बहुत शौकीन है, लेकिन तब भी उसने पार्टी के टाइम जब ड्रिंक किया था तब कुछ अल्कोहल के शॉट्स के बाद ही वो अपना कंट्रोल खोने लगी थी। कि अगले सीन में हम देखते हैं कि फारा अपनी डायरी तारिक और SURYANI को दिखाती है। SURYANI, तारिक और फारा उस NetCar के ड्राइवर के पास जाने का फैसला करते हैं और इस सीन में हम देखते हैं कि ये तीनों यानी SURYANI, फरा और तारिक एज अ अंडरकवर होके वहाँ पे NetCar के ड्राइवर का वेट कर रहे होते हैं। तभी वो NetCar वहाँ पे आती है और तभी तारिक अपने मोबाइल पे वीडियो शूट करना स्टार्ट करता है। उसके बाद हम देखते हैं कि SURYANI और फरा उस कैब के टायर को पंक्चर करते हैं। तारिक अब डिलीवरी बॉय बनकर ड्राइवर को ये बोलता है कि रामा के फादर ने उन्हें ये गिफ्ट दिया है। उसी वक्त हम देखते हैं कि ड्राइवर रामा के फादर को सारी खबर दे रहा होता है और उसके बाद हम देखते हैं कि ड्राइवर वो गिफ्ट ले लेता है।
अगले सीन में हम देखते हैं कि ड्राइवर तारिक को उस जगह पे छोड़ने के लिए राज़ी हो जाता है। तब तारिक उस ड्राइवर से झूठ बोलता है कि उसके फ़ोन की बैटरी ज़ीरो होने की वजह से जिस फ्रेंड के साथ वो यहाँ पे आया था उसे कांटेक्ट नहीं कर पा रहा है और वो उन्हें किसी जगह छोड़ने के लिए रिक्वेस्ट भी करता है। तभी बीच में उनकी गाड़ी पंक्चर हो जाती है। यहाँ पे हमें पता है कि ये कैब SURYANI ने ही पंक्चर की थी। और यहाँ पे तारिक को एक बात पता चलती है कि ड्राइवर को अपने आप एक टायर उठाने में भी दिक्कत हो रही है। तो उस रात जब वो SURYANI को ड्रॉप कर रहा था तब उसने अकेले ये सब कैसे किया होगा। और उसके बाद तारिक ड्राइवर को बेहोश कर देता है और गाड़ी किसी सुनसान जगह पे लेके जाता है। और उसी सुनसान जगह पे SURYANI और फराह भी पहुंच जाते हैं और SURYANI और फराह उस ड्राइवर को बेहोश पड़े हुए देखते हैं। उसके बाद तारिक ड्राइवर का फ़ोन SURYANI और फराह को दे देता है। उस ड्राइवर को SURYANI और उनके दोस्त उस क्लिनिक पर लेके आते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि वहाँ पे डेंगू फ्यूमिगेशन वाले लोग वहाँ पे एक वैन के साथ आ जाते हैं। उस वैन में रामा के साथ कुछ लोग भी उस क्लिनिक में आते हैं और सारे लोगों को पकड़ लेते हैं। तभी रामा SURYANI के हाथ से ड्राइवर का फ़ोन छीन लेता है और उसके बाद रामा उस फ़ोन पर पेट्रोल डालता है और उस डिवाइस को जला देता है। और उसके बाद रामा और उसके लोग उस वैन में वहाँ से निकल जाते हैं। उसके अगले दिन हम देखते हैं कि SURYANI और फराह यूनिवर्सिटी में आते हैं और वो दोनों photocopier मशीन को वहाँ से लेकर यूनिवर्सिटी के रूफटॉप पर लेके आते हैं। और उसके बाद फराह और SURYANI उस हर एक डॉक्यूमेंट्स के फोटोकॉपीज निकालते हैं जिसमें रामा के अगेंस्ट प्रूफ होता है और उस पर अपने एक्सपीरियंसेस को लिखते हैं और उसके बाद उनकी फोटोकॉपीज निकालते हैं। और यहाँ पे फराह और SURYANI पूरी यूनिवर्सिटी में वो फोटोकॉपीज रूफटॉप से नीचे फेंकते हैं और उसी की वजह से रामा के सच के बारे में सारे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को पता चलता है। और यूनिवर्सिटी के सारे स्टूडेंट्स SURYANI का सपोर्ट करने के लिए रूफटॉप पे आते हैं और फोटोकॉपीज बनाकर बाकी स्टूडेंट्स के साथ अपना एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं। अगले सीन में हम ये देखते हैं कि MATA HARI ग्रुप के डायरेक्टर अंगुन को भी रामा के सच के बारे में पता चल जाता है और रामा के सर पे वो मारती है और उसके वजह से रामा ज़मीन पर गिर जाता है और इसी के साथ photocopier मूवी एंड हो जाती है।